यदि आपका शहर धुये से भर जाए तो आप क्या करेंगे? कुछ ऐसा ही होता है आज की कहानी में. लगभग एक घंटे पहले शहर में एक भूकम पाया था जिसके कारण पूरे शहर में बिजली गुल हो गई थी और मूवी का में कैरेक्टर मैथ्यू पावर आउटेज का प कुछ मिगलती जा रही है. हर कोई अपनी जान बचाने के लिए भाग रहा है. गैस अब घरों में भी घुसने लग गई है. मैथ्यू घर पहुचकर जल्दी से अपनी पत्नी एना को हालात के बारे में बताता है और दोनों अपनी जान बचाने के लिए उपरी मंजल पर जा भी नहीं आ रही थी. वे कुछ देर के लिए यहां सुरक्षित है लेकिन उनकी बेटी दूसरी मंजल पर फसी हुई है. उनकी बेटी को एक बहुत ही दुरलब बीमारी है जिसके कारण उसे सिर्फ साफ हवा में सांस लेना पड़ता है. इसलिए वो घर पर एक एर टाइट क बावजूद कैपसूल बैटरी से चल रही है पर बैटरी केवल कुछ घंटों तक चल सकती है. मैथ्यू को थोड़े देर बाद कैपसूल की बैटरी बदलनी होगी लेकिन यहां से दूसरी मंजल तक पहुचने में 4 मिनट लगते हैं पर इतनी देर तक कोई भी अपनी सांस नहीं रोक सकता. मैथ्यू को अचानक याद आता है कि 5 वी मंजल पर रहने वाला आदमी अस्थमा का मरीज है जिसके पास ऑक्सीजन टैंक और मास्क है. अपनी बेटी को बचाने के लिए वो पाइप पर चड़ जाता है और एक गहरी सांस लेकर धुये में एंटर करता है. वो खिरकी तोड़कर अंदर जाता है जहाँ वह देखता है कि वो आदमी मरा हुआ है. मैथ्यू बहुत घबरा जाता है और जैसे ही उसकी सांस तूटने वाली होती है. उसे ऑक्सीजन टैंक और मास्क मिल जाता है उसकी जान बच गई थी. वो ऑक्सीजन टैंक और मास्क प सेनिक मैथ्यू को अपने साथ चलने का कहता है। और वो एक्विप्मेंट शेहर के डाउन टाउन लेब में है। पर अपनी बेटी को बचाने के लिए वो एर्टाइट सूट की तालाश में निकल जाती है। सौभागे से मैथ्यू नदी में नहीं डूपता और जल्दी से नदी से निकल जाता है। कुछ देर बाद वो दोनों लेब के बाहर एक दूसरे से मिलते हैं। आखिरकार वो सूट उन्हें मिल जाता है। वे एर्टाइट सूट को लेब बिल्दिंग की सबसे उपरी मंजिल पर ले जाते हैं और थोड़ी देर के लिए ब्रेक लेते हैं। मैथ्यू की स्किन बुरी तरह जल गई थी। एना उसकी पट्टी करती है और एक छोटे से ब्रेक के बाद वे घर जाने के लिए तयार होते हैं। लेकिन बची हुई ऑक्सीजन दो लोगों के लिए पर्याप नहीं है। मैथ्यू एना को सूट लेकर पहले घर जाने के लिए मना लेता है। हाला कि एना उसे पीछे नहीं छोड़ना चाहती थी। पर अपनी बेटी को बचाने के लिए उसे जाना ही होगा। फिर एना सूट लेकर घर की तरफ निकल जाती है। एधर मैथ्यू छट का इस्तेमाल करते हुए घर की ओर बढ़ने लगता है। पारकिंग वाली छट पर आकर मैथ्यू देखता है कि छट पर खून के लंबे निशान है। उसे पता चलता है कि यहां किसी का मड़ हुआ है। वो सावधानी से चारो और चेक करता है। उसे कोने में बहुत सारा खाना मिलता है और साथ ही एक ऑकसीजन मास्क भी मिलता है। मैथ्यू उसे पहन कर घर जाने के लिए तयार हो जाता है। तबी अचानक से एक पुलिस वाला वहां पर आता है। मैथ्यू को पता चलता है कि वो मदर पुलिस नहीं किया था, पुलिस वाला उसे ऑक्सीजन टैंग उतारने का कहता है, वो अपनी बंदूप निकाल ही रहा होता है कि, तभी मैथ्यू ऑक्सीजन मास्क पहन कर उस पुलिस वाले को लेकर नीचे कूद जाता है, और उसका गला जब वो बॉक्स खोलती है तो वो देखती है कि ब्लास्ट के कारण सूट डेमेज हो गया है और इसके बिना उसकी बेटी के बचने की कोई गुंजाइश नहीं है इससे भी बुरी बात यह है कि एटाइट कैपसूल की बैटरी फिर से खत्म होने वाली है और उसे तुरंत अप पर पहुँच कर बैटरी बदल देती है कैपसूल फिर से चालू हो जाता है और सारी जहरीली गैस फिल्टर हो जाती है सारा अपनी मा से पूछती है कि उसने मास्क क्यों नहीं पहना है एना उसका जवाब नहीं देती और वहाँ से चली जाती है घंटो बाद मैथियू घर लोटता है और उसकी बेटी उसे सारी बात बताती है वो घबरा कर अपनी पत्नी को धूनवने सीडियों से उपर भागता है पर बुरी बात ये थी कि एना ने अपनी बेटी के लिए खुद को कुर्बान कर दिया होता है उसने अपनी बेटी के लिए हर मुमकिन कोशिश की जब सारा अपनी मा के बारे में पूछती है, तो मैथियू उसे कोई जवाब नहीं दे पाता, वो यहां से निकलने की योजना बनाने लगता है, अचानक भूकम फिर से आता है, जिससे गैस और भी तेजी से बढ़ती जा रही थी, वो सब अब यहां सुरक्षित नहीं है, खुशी खुशी अपनी मृत्यू को स्वीकार करते है, और खुशी से इस दुनिया को छोड़ देते है, मैथियू उस वेन को धून लेता है, और सूट लेकर तेजी से घर लोटने लगता है, उसे सड़क के किनारे एक स्कूटर मिलता है, फिर वो स्कूटर पर बैठकर जित एक जगह बैठना पड़ता है। वो वोकी-टॉकी पर अपनी बेटी से बात करने की कोशिश करता है, पर कोई जवाब नहीं आता, वो उदास हो जाता है। अचानक उसे धुये में बिना मास्क के दो लोग दिखाई देते हैं। उनके पास आने पर पता चलता है कि वे उसकी बेटी सारा और उसकी दोस्त नुआ हैं। दोनों को एक ही तरह की बीमारी हैं। दरसल उस बीमारी के कारण ये जहरीली गैस उन पर असर नहीं करती है। सारा मैथ्यो के तरफ दोड़ती है और 12 साल में पहली बार दोनों एक दूसरे को गले लगाते हैं। कहानी के अंत में हम मैथ्यो को सारा के मेडिकल कैपसूल में पाते हैं और इसको दिखाते हुए कहानी खत्म हो जाती है। अगर आपके शहर में ऐसी जहरीली गैस फैल जाएं तो आप क्या करेंगे? कमेंट्स में बताएं और ऐसे ही अमेजिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।